Hi friends, welcome to my YouTube channel the real tech. तो दोस्तों आज हम आपको इस video में तीन एप्लीकेशन के बारे में बताने वाले हैं और ये तीनों एप्लीकेशन बहुत ही कूल है, स्टाइलिश है और उससे भी ज़्यादा ये आपके लिए यूजफुल है। तो इसलिए दोस्तों आप इस video को बिना स्किप किए हुए पूरा देखना। तो चलिए दोस्तों video को हम शुरू करते हैं और अब हम आपको एक एक करके ये सभी एप्लीकेशन के बारे में आपको बताते हैं कि इस एप्लीकेशन का क्या काम है और इसे आपको कैसे इस्तेमाल करना है। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, क्योंकि हम आपके लिए इस चैनल पर डेली ऐसे ही यूजफुल video लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम आपको बताते हैं वो तीनों एप्लीकेशन में से जो सबसे पहला एप्लीकेशन है उसके बारे में। दोस्तों उस एप्लीकेशन का नाम है कंट्रोल सेंटर iOS 13। दोस्तों अगर हम बात करें इस एप्लीकेशन की कि इस एप्लीकेशन से हमें क्या फ़ायदा होने वाला है, तो दोस्तों इस एप्लीकेशन की मदद से आपका मोबाइल चलाने का जो एक्सपीरियंस है उसे और भी आप बेहतर बना सकते हो। क्योंकि दोस्तों जब आप इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इस्तेमाल करोगे तो आप इस एप्लीकेशन के थ्रू आप सिंगल क्लिक में आप अपने मोबाइल के बहुत सारे फंक्शन को कंट्रोल कर सकते हो। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कि आपको अपने मोबाइल में इस एप्लीकेशन को कैसे इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद इसे ओपन करना है। जब आप इस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में ओपन करेंगे तो ये कुछ इस तरह के इंटरफेस के साथ ओपन होगा। तो आपको यहाँ पे नीचे बहुत सारे कस्टमाइज करने के सेटिंग्स मिल जाते हैं। तो वहाँ पे आप अपने हिसाब से कलर को कस्टमाइज कर सकते हो। बैकग्राउंड में अगर आप अपना फोटो लगाना चाहते हो तो आप वहाँ पे फोटो भी सेट कर सकते हो। तो इस तरह के यहाँ पे आपको बहुत सारे कस्टमाइजेशन से रिलेटेड ऑप्शन मिल जाते हैं। तो जब आप वहाँ पे इतना कर लोगे तो आपको वहाँ पे सबसे ऊपर में ऑप्शन मिल जाता है इनेबल करने का। आपको सिंपली वहाँ से इनेबल कर देना है। तो ये जो एप्लीकेशन है आपके मोबाइल में रेडी हो जाएगा। तो आपको इसे इस्तेमाल करने के लिए आपको अपने मोबाइल में राइट साइड ऊपर कॉर्नर में अगर आप स्वाइप करोगे तो वहाँ पे आपके मोबाइल पे एक पैनल दिखाई देगा, जहाँ पे आपको मोबाइल के बहुत सारे सेटिंग्स देखने को मिल जाएगा, जैसे कि वाईफाई, हॉटस्पॉट, अपने ब्राइटनेस को बढ़ा सकते हो, साउंड को घटा सकते हो, आप अपने मोबाइल के कैमरे को ओपन कर सकते हो, रोटेट को ऑन ऑफ यहाँ से कर सकते हो। इस तरह के यहाँ पे आपको बहुत सारे मोबाइल के फंक्शंस देखने को मिल जाएंगे। या फिर अगर आपके मोबाइल में कोई ऐसा एप्लीकेशन है जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और उसे आप सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हो तो उस एप्लीकेशन को आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। यानी कि अब आपको उस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में ढूंढने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप उस एप्लीकेशन को सिंगल क्लिक में कंट्रोल कर सकते हो। तो इसलिए दोस्तों आप भी इस एप्लीकेशन को एक बार जरूर ट्राई करना। तो चलिए दोस्तों अब हम बढ़ते हैं इस video में आगे की ओर और अब हम आपको बताते हैं दूसरे एप्लीकेशन के बारे में। दोस्तों उस एप्लीकेशन का नाम है रीफेस। दोस्तों अगर हम बात करें इस एप्लीकेशन के बारे में कि इस एप्लीकेशन का क्या काम है, तो दोस्तों जब आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करोगे और डाउनलोड करने के बाद इसे ओपन करोगे तो यहाँ पे आपको ऑलरेडी बहुत सारे video मिल जाएंगे अलग-अलग कैटेगरी। तो आपको वहाँ पे जो भी video अच्छा लगता है उस video को आप सेलेक्ट कर लो। सेलेक्ट करने के बाद आपको वहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐड फोटो का। तो आपको सिंपली अपने मोबाइल की गैलरी से आपका जो भी फोटो है, जिस भी फोटो को आप इस्तेमाल करना चाहते हो, आप वहाँ पे अपने फ़ोटो को सेट कर दो, तो वो जो वीडियो है ऐसा लगेगा कि वो वीडियो आपका है। यानी कि आप इस एप्लीकेशन की मदद से आप अपना कोई भी एक फनी वीडियो क्रिएट कर सकते हो। तो इसलिए दोस्तों आप भी इस एप्लीकेशन को एक बार ज़रूर ट्राई करना, ये आपको ज़रूर पसंद आएगा। चलिए दोस्तों वीडियो में बढ़ते हैं आगे की ओर और अब हम आपको बताते हैं तीसरे एप्लीकेशन के बारे में। दोस्तों ये एप्लीकेशन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और यूजफुल हो सकता है। दोस्तों इस एप्लीकेशन का नाम है ट्रांसलेट ऑन स्क्रीन। दोस्तों ये एक ऐसा एप्लीकेशन है कि इस एप्लीकेशन की मदद से आपके मोबाइल में जो कुछ भी लिखा हुआ है, फॉर एग्जांपल कि अगर आप कोई वेबसाइट पे हो या फिर आप कोई सोशल मीडिया पे हो और वहाँ पे आपको कुछ ऐसे पोस्ट दिखाई देते हैं जिसकी लैंग्वेज आपको समझ में नहीं आता है, तो आप उस लैंग्वेज को अपने लैंग्वेज में बहुत ही आसानी से ट्रांसलेट कर सकते हो, रीड कर सकते हो और समझ सकते हो। तो इसके लिए आपको करना क्या है कि इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद इसे ओपन करना है, जो भी परमिशन मांगेगा उसे आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद में ये जो एप्लीकेशन है कुछ इस तरह से इंटरफेस के साथ ओपन होता है। तो यहाँ पे आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है। दोनों जगह आपको सिर्फ वहाँ पे इंग्लिश इंग्लिश ही दिखाई देगा। तो अगर आपको वहाँ पे कोई भी लैंग्वेज को ट्रांसलेट करना है तो वहाँ पे आपको जो पहला वाला ऑप्शन मिलता है इंग्लिश का, तो उसे आपको इंग्लिश ही रहने देना है। और वहाँ पे आपको जो दूसरा वाला ऑप्शन मिलता है इंग्लिश का, आपको उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करोगे तो वहाँ पे आपको बहुत सारे लैंग्वेज देखने को मिल जाएंगे। आपको जिस भी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना है वहाँ पे आप उस लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लो। फॉर एग्जाम्पल कि मैं यहाँ से इंग्लिश टू हिंदी कन्वर्ट करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे हिंदी सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो जब आप वहाँ पे अपना लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेंगे तो आपको वहाँ पे ऊपर में एक ऑप्शन मिल जाता है जस्ट लाइक पावर बटन का रेड में, तो आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करोगे तो वो जो बटन है वो ग्रीन कलर में हो जाएगा। तो इससे आप समझ जाना कि ये एप्लीकेशन रेडी हो गया है। आपको इस एप्लीकेशन से चले आना है बैक। बैक आने के बाद अब आपको अपने मोबाइल के स्क्रीन पे कोई भी एक्स्ट्रा पोस्ट दिखाई देता है, चाहे कोई आर्टिकल हो या फिर आप कोई वेबसाइट पे हो और वहाँ पे आपको जितने भी पोस्ट दिखाई दे रहे हैं अगर वो इंग्लिश में है और वहाँ पे आपको इंग्लिश समझ में नहीं आ रहा है तो आपको वहाँ पे क्या करना है कि आपके मोबाइल के स्क्रीन पे एक बबल आ जाएगा वाइट कलर में, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो। आपको उस पर एक बार क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद दोबारा से अब आपको उस पर क्लिक करके उस एरिया को सिलेक्ट कर लेना है जितना दूर में वो टेक्स्ट लिखा हुआ है। उसके बाद में वो जो टेक्स्ट है वो ऑटोमेटिक ट्रांसलेट हो जाएगा आपके लैंग्वेज में, जिस लैंग्वेज को आपने सेलेक्ट किया होगा, और उसे आप आसानी से रीड कर सकते हो, समझ सकते हो। तो ये भी एप्लीकेशन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो आपके मोबाइल में आज होना ही चाहिए। तो ये थी दोस्तों कुछ top three most important application जिसके बारे में मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि ये तीनों के तीनों एप्लीकेशन आपको जरूर पसंद आई होगी। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक वीडियो को जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लेना। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो, मिलते हैं फिर से एक और ऐसे इंटरेस्टिंग नेक्स्ट यूजफुल वीडियो।